शामली में समालवादी पार्टी के कारालिया पर सबब परतियस अध्यक्स नरेंद्र उत्तम पटेन ने कहा कि भाजबा सरकार में आज देश महंगाई के दोर से गुजर रहा है जिससे लोगों में हाकार मचा हुआ है यूवकों को रोजगार नहीं मिल रहा पैट्रोल के दाम लगतार आसमान चूरें हैं और देश के परधान मंती नरेंद्र मोधी विदेशी आत्रों में व्यस्त हैं उन्होंने कहा कि भाजबा सरकार में व्यापारी दलीत पिछडे मज़़ूर गरीबों का उत्पिडन हो रहा है देश में लोकतन को खत्रा होने के चलते ही सभी पार्टियों को एक होना पड़ा समाजवादी पार्टिय के परधेश अध्यक्स नरेस उत्तम पटेन ने बुद्वार को सपा करले पर आयोज़ित परेसवारता को संबूज़ूत कर रहे थे उन्होंने कहा कि केंध की भाजबा सरकार को चाल साल होने वाले हैं और परधान मंत्री भी देश यात्रा में बियस्त हैं। देश की जंता का भी अब धीरे धीरे भाजबा सरकार से मोभंग हो रहा है। बच्चों को भी बैतर शिक्षा नहीं मिल पा रही है। इनकी कोई निती नहीं है, कैसे वोट बूर्ध बना के जंता को हम ले लें। और कैसे तोर और पैसे रुपीय धूर्ट परेव से हम सरकार बना दें। क्यों यहीं एक निती भार्टी जंता पाटी की निती है। कोई कि तुम मन से किसके मानते हैं निता। अप्टी जंता पाटी का एक बात साहरा चुआ रणने का जेश में पर्देश में जिले में जिन्दू मुसल्मान को लड़ा करके उसका लाभ लेने का। कि अप्टी जंता पार्टी मानों के लास्त पारां उसके जाजमें के थी है। कि समझवादी पार्टी दो लोगों के बिच में एकता पैदा है। अधिलेश। कि अधिलेश।